गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, फिर से हम आ गए हैं आपके लिए लेके क्वेश्चंस, यानी आपको हम कंटिन्यूअस क्वेश्चन प्रैक्टिस करा रहे हैं और अब आपके लिए रोज़ लगभग आठ या नौ के बीच में आपको एक क्वेश्चन प्रैक्टिस का वीडियो ज़रूर मिलेगा। अब देखिए आपके लिए बहुत ही बड़ी यहाँ पे हम अपडेट भी लेके आए हैं, यानी आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आए हैं। अब देखिए वो खुशखबरी क्या है, सुन लीजिए आप लोग। देखिए हम क्या दे रहे हैं, आपको क्वेश्चन दे रहे हैं, यानी रोज़ के हम टेन क्वेश्चंस करेंगे। उन टेन क्वेश्चन में क्या होगा, नाइन क्वेश्चन तो हम आपको यहीं पे सॉल्व करवा देंगे, बट जो दसवां नंबर का क्वेश्चन होगा वो क्वेश्चन हम आपके लिए रखेंगे और उस क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में देंगे। अब देखिए क्या होगा, स्टूडेंट जो भी कमेंट बॉक्स में आंसर देगा हम नोटिस करेंगे कि क्या वो स्टूडेंट सबसे फर्स्ट नंबर वाला स्टूडेंट है जिसने सबसे फर्स्ट कमेंट किया है, और वो आपका आंसर है जो राइट होना चाहिए। अगर आपका आंसर राइट हो जाता है और जो स्टूडेंट है कंटिन्यूस हमारे इस प्लेटफॉर्म पे बना हुआ है, तो हम क्या करेंगे, उस स्टूडेंट से कांटेक्ट करेंगे और हम उसे देंगे नोट्स, यानी chemistry के नोट्स देंगे जो होंगे आपके लिए मुफ्त में। यानी जो बच्चे कोचिंग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, यानी उन बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, लेकिन कुछ कारणवश वो किसी प्रकार से नोट्स अवेलेबल नहीं करा पा रहे हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो आप क्वेश्चन का आंसर दीजिए और मुफ्त में नोट्स पा सकते हैं। अब देखिए आप नोट्स कैसे लेंगे उसकी हम बात करते हैं। जैसे ही जो स्टूडेंट ने फर्स्ट कमेंट किया और उसका आंसर राइट हुआ और हमने देखा कि ये हमारे इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का कंटिन्यूस रेगुलर स्टूडेंट है, फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे उस बच्चे को कमेंट बॉक्स में ही उसका ईमेल आईडी लेंगे या उसका जो इंस्टाग्राम अकाउंट है, यानी जो भी सोशल प्लेटफॉर्म है वहाँ पे हम कांटेक्ट करेंगे। तो इस प्रकार आप पा सकते हैं मुफ्त के अंदर नोट्स। अब देखिए होगा क्या, बच्चे बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, यानी रिक्वायरमेंट जैसे ज़्यादा होगी, आंसर्स मान लीजिए बहुत बच्चों ने दिया, पहले तो हम फर्स्ट बच्चे को ही सरप्राइज गिफ्ट विनर घोषित करेंगे, उसके बाद में हम फाइव बच्चों को देंगे। जैसे जैसे स्टूडेंट की संख्या बढ़ती जाएगी हम अपने जो इस गिफ्ट को है वो बहुत ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करेंगे। तो देखिए आज का हम जो विनर है वो यहाँ पे डिक्लेयर करने वाले हैं, यानी मैंने पहले आपको नहीं बताया, बट एक जो स्टूडेंट है वो है हिमांशु फागेरिया।
यानी हिमांशु फागेरिया हमारे इस चैनल पे कंटिन्यूस बने हुए हैं और वो क्या कर रहे हैं, कंटिन्यूस हर एक क्वेश्चन का आंसर देते रहे हैं शुरू से लेके आज तक के हर एक वीडियो पे। तो देखिए आज का जो सरप्राइज गिफ्ट विनर है वो है हिमांशु फागेरिया। हिमांशु फागेरिया अपने सोशल अकाउंट से या किसी भी प्रकार से हमें कांटेक्ट कर लें, हम उनके लिए मुफ्त में सारे के सारे नोट्स प्रोवाइड करा रहे हैं। तो हिमांशु अगर हमें सुन रहे हैं तो प्लीज़ कांटेक्ट मी। ओके, तो ये हो गई आपके लिए एक सरप्राइज़ गिफ्ट की बात। अब हम चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ, बातें बहुत हो गई। देखिए पहला क्वेश्चन है आपके लिए, select group of transition elements, यानी आपको एक ऐसा ग्रुप सेलेक्ट करना है जो क्या है, ट्रांजिशन एलिमेंट का है। तो जल्दी से आप सोचिए, जल्दी से दस सेकंड है, जल्दी सोचिए आप लोग। तो देखिए आप लोगों ने इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करी होगी। तो अब हम बता देते हैं इसका आंसर। तो देखिए आप लोगों ने देखा होगा कि जो पहला ऑप्शन है, पहला ऑप्शन क्या है, इनकरेक्ट है, यानी इसमें क्या है, लेड आ गया। क्या आ गया, लेड। लेड का मतलब ये पी ब्लॉक का हो गया। फिर देखिए सेकंड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन में आप देख सकते हैं कि पैलेडियम है, कैडमियम है और लेंथेनॉइड है। हाँ जी, ये सारे के सारे क्या हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं, डी ब्लॉक के हैं और सारे ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं। तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which element is having lowest melting point and lowest boiling point. ये मैंने आपको पीरियोडिक टेबल में करवा रखा है, यानी डी ब्लॉक, जब हम डी ब्लॉक पढ़ रहे थे तब मैंने ये क्वेश्चन करवाया था। तो इसका आपको आंसर पता है जिंक। क्या होगा यहाँ पे, जिंक। यानी हिंदी में सुन लें हिंदी वाले बच्चे कि लोवेस्ट मेल्टिंग पॉइंट यानी कब सबसे सबसे जो कम मेल्टिंग पॉइंट होता है यानी गलनांक होता है और सबसे कम जो क्वथनांक होता है वो किस तत्व का होता है, वो होता है जिंक का। फिर हमारा यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन है, density of which of the following element is highest, यानी किस तत्व की, किस तत्व का घनत्व सबसे ज़्यादा है वो हमें बताना है। तो आप लोग जानते हैं कि जो प्लेटिनम होता है उसका घनत्व सबसे ज़्यादा होता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन आपका एकदम करेक्ट हो जाता है। तो देखिए ये हो गए हमारे थ्री क्वेश्चन। अब हम चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए आपका फोर्थ क्वेश्चन है प्लास्टर ऑफ पेरिस। क्या है fourth question, plaster of Paris a white powder is, यानी आपको बताना है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है। तो आप सब लोग जानते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला होता है C A S O four dot half S two O, यानी जो आधा वाटर का मॉलिक्यूल होता है वो C C S O four के साथ होता है। हिंदी वाले जान लें यहाँ पे क्या पूछा गया है, प्लास्टर ऑफ पेरिस जो एक वाइट पाउडर है उसका फॉर्मूला पूछा गया है, उसका सूत्र पूछा गया है, उसका रासायनिक सूत्र पूछा गया है। तो इसका बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है।
फिर है fifth question, calcium plus two ions play an important role in, यानी आपसे पूछा गया है कि जो कैल्शियम आयन है वो अपना रोल कहाँ पे प्ले करता है, क्या वो न्यूरोमस्कुलर फंक्शन करता है, क्या वो ब्लड कोगुलेशन करता है, क्या वो इंटर न्यूरो ट्रांसमिशन करता है, या ऑल ऑफ these. तो आप जानते हैं कैल्शियम है जो ये तीनों ही वर्क करता है, यानी यहाँ पे आपका डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाता है। फिर यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, दो स्ट्रक्चर आपको दिख रही है, बताना है ये मेटामर है, चेन आइसोमर है, आइडेंटिकल है या इनमें से कोई नहीं है। देखिए आप दोनों स्ट्रक्चर देखिए अच्छे से देखिए, गौर करके देखिए, देखिए दोनों में कोई अंतर नहीं है, बस सी सिक्स एच फाइव और सी एच थ्री को क्या कर दिया, इधर से उधर लिख दिया। तो यहाँ पे ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है नोमेनक्लेचर में, नाम क्या आएगा दोनों का सेम ही आएगा, और जब नाम सेम आता है तो वो किसी प्रकार का आइसोमर नहीं होता है, वो क्या होता है आइडेंटिकल, यानी ये दोनों क्या हो गए सेम सेम हो गए, और सेम सेम वाले को क्या बोलते हैं आइडेंटिकल। फिर यहाँ पे अपना अगला सेवेंथ क्वेश्चन है, आपको स्ट्रक्चर दिख रही है, इसका आईयूपीएसी नेम बताना है। तो देखिए आप इसका आईयूपीएसी नेम कैसे बताएंगे, जल्दी से सोचिए यहाँ पे आईयूपीएसी नेम क्या होगा सेवेंथ में। देखिए इसका आईयूपीएसी नेम होगा, आप अगर इसकी जो ब्रांचिंग में सेलेक्ट करेंगे, नंबरिंग करेंगे, तो नंबरिंग आप ओएच की साइड से करेंगे तो यहाँ पे आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा two amino four ethyl five methyl hexane one ol, यानी यहाँ पे आपका ए ऑप्शन है जो एकदम करेक्ट हो जाता है। तो देखिए इस प्रकार से आपने सेवन क्वेश्चन को बहुत ही ईजी वे में यहाँ पे क्लियर कर लिया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन है the pair of electron in the given carbanion C S three C triple bond C anion, यहाँ पे क्या है ये कार्बेनाइन है, is present in which of the following orbital, यानी आपसे पूछा गया है कि जो ये C S three C triple bond C, यानी इस सी पे जो ये नेगेटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज कौन से ऑर्बिटल में है, यानी ये ऑप्शन में दे रखा है क्या ये टू पी ऑर्बिटल में, ओनली किसकी बात करें हम नेगेटिव, यानी ये नेगेटिव चार्ज है जो कौन से ऑर्बिटल में है, ये टू पी ऑर्बिटल में है, एस पी थ्री में है, एस पी टू में है या एस पी में है। तो आप सब लोग जानते हैं कि जो हाइब्रिडाइजेशन इस नेगेटिव चार्ज वाले कार्बन का होगा वही जो ऑर्बिटल है वही इस नेगेटिव चार्ज का होगा, यानी यहाँ पे जो हाइब्रिडाइजेशन है वही इस नेगेटिव चार्ज का क्या हो जाएगा, ऑर्बिटल हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन क्या है इस कार्बन का, इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन है एस पी, आप सब लोग जानते हैं हाइब्रिडाइजेशन निकालना, यानी यहाँ पे एस पी हो गया इसका हाइब्रिडाइजेशन, और इस प्रकार यहाँ पे अपना करेक्ट ऑप्शन हो जाता है डी। अब देखिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which multiple bond is absent, यानी आपसे बोला गया है कि ये जो ऑप्शन दे रखे हैं इनमें से मल्टीपल बॉन्ड यानी बहुबंध कहाँ पे अनुपस्थित है। तो देखिए पहला है C S three C N. आप सब लोग जानते हैं C S three C N में सी ट्रिपल बॉन्ड एन होता है, तो यहाँ पे तो प्रेजेंट है। फिर बी ऑप्शन में देखिए C H O O H, यहाँ पे देखिए सी डबल बॉन्ड ओ होता है, यानी यहाँ पे भी मल्टीपल बॉन्ड है। फिर देखिए C H two N two, देखिए यहाँ पे भी क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है, यानी जो एन है वहाँ पे क्या होगा, मल्टीपल बॉन्ड होगा। फिर है सी थ्री एस सिक्स। अब आप लोग जानते हैं अगर सी थ्री एस सिक्स की हमने स्ट्रक्चर अगर साइक्लो में बना दी तो वहाँ पे किसी भी प्रकार का मल्टीपल बॉन्ड नहीं होगा, ओनली क्या होगा, सी थ्री एस सिक्स में सिंगल बॉन्ड होगा। यानी नाइन्थ में क्या है, मल्टीपल बॉन्ड एब्सेंट है, यानी यहाँ पे नाइन्थ का डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाता है। देखिए यहाँ पे आपको आंसर की दिख रही है, अगर किसी ने नहीं सुना इन आंसर्स को तो इस क्वेश्चन, इन क्वेश्चंस के आंसर की आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब देखिए हम बात करते हैं सरप्राइज गिफ्ट के क्वेश्चन की। सरप्राइज गिफ्ट का क्वेश्चन है आई यू पी एस सी का। आपको यहाँ पे I U P S C naming बतानी है इस कंपाउंड की। तो देखिए ये आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, इसमें पहला ऑप्शन है, सुन लीजिएगा अच्छे से, पहला ऑप्शन है two chloro four nitro anisole. क्या है, two chloro four nitro anisole. B option है आपका one chloro three nitro six methoxy benzene और सी है three chloro one nitrile four methoxy benzene और डी है आपका one chloro two methoxy five nitro benzene. अब देखिए आपको इसका जो आंसर है वो कमेंट बॉक्स में देना है और जो भी यहाँ पे फर्स्ट कमेंट आएगा यानी फर्स्ट कमेंट होगा उस बच्चे को हम कांटेक्ट करेंगे। अगर हम उस बच्चे को रिप्लाई करते हैं तो उस बच्चे से हम ईमेल आईडी मांगे तो आप कमेंट बॉक्स में एक बार हमें अपना ईमेल आईडी, अपना सोशल अकाउंट बता दें ताकि हम आपके पास जो पीडीएफ है chemistry की वो सारी की सारी पीडीएफ आपको हम शेयर कर सकें। तो बच्चों इस प्रकार यहाँ पे हमारा आज का ये क्वेश्चन प्रैक्टिस का जो मॉडल पेपर फर्स्ट होता है वो होता है फिनिश। Thank you.